Hello friends, welcome to English literature. Friends, यहाँ पे फ्रेंड्स हम तैयारी कर रहे हैं टीजीटी और पीजीटी htet exam की। तो फ्रेंड्स New Syllabus के अकॉर्डिंग आपका जो सिलेबस है वो करवाया जा रहा है और जो हमारी सीरीज है Pedagogy की वो कंटिन्यू रहेगी टिल our htet exam. तो फ्रेंड्स ये जो सीरीज है वो TGT PGT में इक्वल इंपॉर्टेंस रखती है। यहाँ फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे जो Pedagogy है उसमें हम teaching Methods कर रहे हैं। तो हमने कल किया था जो हमारा translation -Cum-grammar method को किया था, तो आज हम करेंगे हमारा जो direct Method रहता है। जैसा कि मैंने बताया था कि जो टीचिंग मेथड है उनको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो एक तो हमारा रहता है ओल्ड जो मेथड्स है जिसमें हमारा आता है ग्रामर वाला मेथड आता है, साथ ही साथ ये direct Method भी आता है। और दूसरा जो रहता है वो हमारा है न्यू मेथड्स, जिसमें हमारे बाईलिंगुअल मेथड और जो डॉक्टर वेस्ट वाला हमारा सब्स्टिट्यूशनल हमारा जो मेथड्स है वो आते हैं, तो उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो पांच चार क्लास बनेंगे जिसमें आपके टीचिंग मेथड हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद हम जो हमारी टीचिंग की अप्रोचेज हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ हम देख लेते हैं कि जो मेथड होते हैं वो क्या होते हैं, जिसमें वो टेक्निक जो टीचर स्टूडेंट को सिखाने के लिए यूज करता है, किसी भी चैप्टर को किसी भी कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए जो वे अपनाता है वही हमारा क्या होता है, टीचिंग मेथड होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ हम देख लेते हैं कि डायरेक्ट टीचिंग मेथड क्या होता है। तो डायरेक्ट जो हमारा टीचिंग मेथड है उसमें जो लैंग्वेज होती है, कौन सी लैंग्वेज, जो अदर लैंग्वेज जो लैंग्वेज होती है इसको हम टारगेट लैंग्वेज बोल सकते हैं। जो हमारी टारगेट जो फॉरेन लैंग्वेज होती है, जो फॉरेन लैंग्वेज, उसको सिखाने के लिए कि टीचर क्या वे यूज करता है। तो यहाँ पे जो टारगेट लैंग्वेज होता है, जो हमारी इंग्लिश लैंग्वेज होती है, उसको क्या बोलता है, डायरेक्ट सिखाता है। जैसे हमारा जो ट्रांसलेशन वाला मेथड था उसमें हम मदर टंग का यूज करते थे, लेकिन यहाँ पे जो मदर टंग है उसका कोई भी यूज नहीं होता है। यहाँ पे डायरेक्ट बच्चे को रट्टा करवाया जाता है। मीन्स हम कह सकते हैं हमारी भाषा में कि यहाँ पे क्या होता है, जैसे हम देखते हैं कि जो हमारी प्राइमरी क्लासेज होती हैं उसमें भी टीचर बोलता है, फिर पीछे पीछे बच्चे बोलते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो टीचर होता है वो किसी भी वर्ड को, किसी भी सेंटेंस को एक बार बोलेगा और बच्चे हैं वो पाँच से लेकर बीस तक उसका क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे, उसको रिपीट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे कोई भी थिंग है, कोई भी चीज़ जो टीचर सिखाना चाहता है लैंग्वेज से रिलेटेड, उसको टीचर बोलेगा और उसके पीछे पीछे बच्चे भी बोलेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल भी मदर टंग का यूज नहीं होता है। यहाँ पे डायरेक्ट लैंग्वेज है वो उसी मीडियम में सिखाई जाती है, न कि मदर टंग मीडियम में। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्लियर होनी चाहिए कि डायरेक्ट लैंग्वेज है, direct Method है, उसको हम डायरेक्ट लैंग्वेज में ही सिखाते हैं। ठीक है, I hope so ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब कुछ फैक्ट हैं जिनको पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है, फीचर्स हैं direct Method की, और फिर उसके बाद मेरिट और डीमेरिट हम करेंगे। तो यहाँ पे मैं फीचर्स लिख देती हूँ पहले, फीचर्स या हम कह सकते हैं करेक्टरिस्टिक्स, करेक्टरिस्टिक्स। तो यहाँ पे फ्रेंड्स क्या है कि सबसे पहले तो इसको हम नेचुरल मेथड कहते हैं, नेचुरल मेथड कहते हैं। जो direct Method है उसको नेचुरल मेथड कहा गया है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि direct Method का दूसरा नेम क्या है, तो वो हमारा क्या रहता है, नेचुरल मेथड। दूसरा फ्रेंड्स जो direct Method है उसका डेवलपमेंट जो translation -Cum-Grammar method है उसी से हुआ है। ठीक है, और इसका जो डेवलपमेंट है वो लेट नाइनटीन सेंचुरी में हुआ है, लेट नाइनटीन सेंचुरी में हुआ है। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं तो इसको जो मदर टंग है, मदर टंग का यूज बिल्कुल भी नहीं करा जाता। क्या नहीं किया जाता, दूसरी लैंग्वेज का यूज बिल्कुल भी नहीं किया जाता। और ये मेथड होता है फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी ज़्यादा जो एड है उनका यूज किया जाता है, एड का यूज किया जाता है। जो मीनिंग होता है, जो मीनिंग होता है, जैसे हम देखते हैं कि जो हमारा translation Method है फ्रेंड्स, उसमें हम क्या करते हैं कि पहले इंग्लिश रीड पर रीड करते हैं, फिर उसका मीनिंग हमारी मदर टंग में बताते हैं। कोई भी मान लो ये है कि किसी भी चैप्टर को हम एक्सप्लेन करते हैं तो लाइन टू लाइन हम हिंदी में भी उसको, मदर टंग में भी उसको एक्सप्लेन करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो मीनिंग बताया जाता है वो या तो किसी ऑब्जेक्ट के थ्रू बताया जाएगा। जैसे मैं आपको बताऊं कि जो हमारा कोई भी मान लो लगा लो आप कि जैसे ये मार्कर है, तो मैं इसको दिखाऊंगी। अब इसके लिए तो ऑप्शन ही नहीं है कि मैं क्या बताऊं क्या नहीं बताऊं, क्योंकि हमें यूज ओनली एक ही लैंग्वेज करनी है कि इंग्लिश लैंग्वेज यूज कर दी भाई, ये एक मार्कर है, ठीक है। और मार्कर को हम हिंदी में कलम मान लो, कलम बोलते हैं, तो कलम का यूज नहीं करके हम डायरेक्ट चीज को ही दिखाएंगे कि ये मार्कर होता है और इससे हम लिखते हैं, ठीक है। फिर तो इस तरह हम करते हैं। तो डायरेक्ट मीनिंग, मीनिंग को बताने के लिए ऑब्जेक्ट, साइंस का यूज करते हैं, या फिर हम कोई भी इशारा वगैरह करते हैं तो उससे हम लैंग्वेज को समझाते हैं। यहाँ पे एक्टिविटीज़ की जाती हैं, मीनिंग को समझाने के लिए हम एक्टिविटी करते हैं, एक्टिविटी का हम सहारा लेते हैं। जबकि जो हमारा translation -Cum-grammar method था तो उसमें हम क्या करते थे, हम अपनी मदर टंग में उसको एक्सप्लेन करते थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये इसकी कुछ क्वालिटीज़ हैं जो कि नेचुरल मेथड इसको कहा गया है, क्योंकि natural language, direct language as it is सिखाई जाती है। उसके लिए जो मीडियम होता है वो, अ, इंग्लिश मीडियम ही रहता है, न कि मदर टंग वाला। ठीक है, तो ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इसके मेरिट्स की। जो इसके गुण हैं वो क्या-क्या हैं, आपको यही पूछे जाएंगे कि आपको तीन तो ऑप्शन में मेरिट दे दिया और एक उसका डीमेरिट दे दिया, और फिर पूछेगा एग्जामिनर कि इसमें मेरिट डीमेरिट्स कौन से हैं। तो यहाँ पे मेरिट्स की अगर हम बात करते हैं, मेरिट्स की, तो सबसे पहला गुण इसका यही है फ्रेंड्स, इसमें एम्पल यूज ऑफ एड्स, जिसमें फ्रेंड्स ऑडियो हो सकती है, विजुअल हो सकती है और ऑडियो विजुअल मीन्स बहुत ज़्यादा मात्रा में इसमें क्या किया जाता है, यूज किया जाता है एड्स का। ठीक है, दूसरा इसमें बात करते हैं, दूसरा पॉइंट इसमें लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमें क्या करता है, जो हमारी, अ, सीखने की जो अदर लैंग्वेज होती है उसका इसमें क्या कर दिया जाता है, अ, उसको बिल्कुल बैलेंस कर दिया जाता है। तो मीन्स इसमें क्या होगा फ्रेंड्स, आपकी जो फ्लुएंसी है, फ्लुएंसी है या फिर हम कह सकते हैं कि जो प्रोनाउंसिएशन है वो क्या होती है फ्रेंड्स, इंक्रीज होती है। फ्लुएंसी और प्रोनाउंसिएशन है वो बढ़ती है। फिर हमारा जो थर्ड फैक्ट रहता है उसमें क्या रहता है फ्रेंड्स, इसमें फ्रेंड्स और टीचर क्या करता है, जो हमारी फंक्शनल, जो फंक्शनल ग्रामर है उसका यूज होता है। फंक्शनल ग्रामर होती है या हम कह सकते हैं use of functional grammar instead of, instead of practical, practical grammar.
ठीक है, यहाँ पे फ्रेंड्स क्या होता है, जो ग्रामर होती है उसके रूल्स को हम याद नहीं करते। आपको पता है कितनी ज़्यादा मिस्टेक्स होती हैं जब हम यूज करते हैं, अ, बोलने के लिए जो इंग्लिश होती है उसको हम अलग, अ, वे में फंक्शनल ग्रामर के तौर पर यूज करते हैं, जबकि हम जब राइटिंग में यूज करते हैं तो हमारी ग्रामर आती है वो प्रैक्टिकल ग्रामर आती है जो कि रूल बेस्ड होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं हमारा जो फोर्थ पॉइंट रहता है कि सेल्फ एक्सप्रेशन है, सेल्फ एक्सप्रेशन की कैपेसिटी है वो इंक्रीज होती है। ये ऐसे आना चाहिए, इंक्रीजमेंट ऑफ सेल्फ एक्सप्रेशननेस। ठीक है, तो यहाँ पे सेल्फ एक्सप्रेशन बढ़ता है, साथ ही साथ बच्चा है उसमें क्या है, बोलने की हैबिट है उसका विकास होता है, कि जो बोलने की जो हैबिट है उसका विकास होता है। और फोकस किया जाता है इसमें क्वेश्चन आंसर पर, क्वेश्चन आंसर बेस्ड जो ये मेथड होता है इसमें फ्रेंड्स एक बार टीचर बोलता है फिर बच्चे बोलते हैं, टीचर उनसे क्वेश्चन पुट किए करेगा फिर बच्चे उसका आंसर इंग्लिश टू इंग्लिश ही देंगे। तो इस तरह से ये तो इसके हैं क्या है, मेरिट्स हैं। अब बात कर लेते हैं कि डीमेरिट्स कौन कौन से हैं। तो डीमेरिट्स की अगर हम बात करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो सबसे बड़ा जो इसका ड्रॉबैक रहता है वो क्या रहता है फ्रेंड्स, इसमें जो वोकैब है वो हमारी इंक्रीज नहीं होती। ठीक है, यहाँ पे डीमेरिट्स, डीमेरिट्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो सबसे पहले क्या है, लेस वोकैब। जो वोकैब होती है वो रट्टी रटाई होती है, बच्चे को रटवा दिया जाता है कि भाई आपको ऐसे बोलना है ऐसे। जैसे हम देखते हैं ना छोटे बच्चे अपना वो सेल्फ इंट्रोडक्शन देते हैं, वो रटे रटाए वर्ड में देते हैं, वो इंग्लिश टू इंग्लिश ही देते हैं। तो रटी रटाई जो हमारी वोकैब होती है। साथ ही साथ दूसरा अगर हम इसका ड्रॉबैक देखते हैं तो इसमें प्रैक्टिकल ग्रामर होती है वो बैनिश कर दी जाती है, बैनिश ऑफ प्रैक्टिकल ग्रामर। और इसके बाद फ्रेंड्स हम क्वेश्चंस की सीरीज लेके आएंगे। जैसे हमने टॉपिक कर लिया मेथड्स का, तो मेथड, मेथड से रिलेटेड हमारे जो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो लेके आएंगे। ठीक है, प्रैक्टिस सेट। तीसरा है हमारा एक्सपेंसिव मेथड, एक्सपेंसिव मेथड। ठीक है, चौथा है हमारा बेनिस ऑफ मदर टंग।
तो फ्रेंड्स यहाँ आप क्या देखते हो, जो मदर टंग है फ्रेंड्स, ठीक है, जो मदर टंग है उसका बिल्कुल भी यूज नहीं किया जाता। तो हम देखते हैं कि फ्रेंड्स अब आपको ही ले लो, मैं खुद अपना एग्जांपल लूँ तो हम जो सीखते हैं फ्रेंड्स वो मदर टंग के ही थ्रू सीखते हैं, ज़्यादा इजीली और जल्दी से हम कवर कर पाते हैं मदर टंग से। लेकिन अगर हम देखो हमें कोई बार बार कुछ बोलता तो हमें समझ में नहीं आता, लेकिन जैसे ही वो मदर टंग में बोलेगा तो हमें समझ आ जाता है। तो मदर टंग का इसमें यूज नहीं किया जाता, जिसकी वजह से क्या होता है फ्रेंड्स, ये बच्चा है वो जो कमज़ोर बच्चे होते हैं वो जल्दी से पकड़ नहीं कर पाते, उनके लिए ये हार्मफुल है या हम कह सकते हैं कि बेनिफिशियल नहीं है। फिर फिफ्थ नंबर का हमारा ड्रॉबैक है वो क्या रहता है, यहाँ पे फ्रेंड्स जो हमारी रीडिंग और रीडिंग एंड जो राइटिंग स्किल है उसको भी क्या करता है, खत्म कर देता है। कि जो टीचर है, देखो हम स्पीकिंग की क्लास लेते हैं तो वहाँ पे लिखते बहुत कम है, तो इससे हमारी जो राइटिंग एबिलिटी और जो रीडिंग की एबिलिटी है वो खत्म हो जाती है, बच्चा लिखना है वो बेहद कम कर देता है। फिर फ्रेंड्स हम देखते हैं कि जो ये हमारे यो ये जो हमारा मेथड है ये जो हमारे स्लो लर्नर होते हैं उनके लिए बेनिफिशियल नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, ये हुआ इसका कंप्लीट मेरिट और डीमेरिट जो मैंने आपको बता दिए हैं। और अब यहाँ ये हम देखते हैं कि ये जो मेथड है ये आज भी यूज किया जाता है, तो इसको इसलिए लाइव मेथड कहते हैं, live method of teaching target language. ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि ये नाइनटीन सेंचुरी में ये मेथड शुरू हुआ था, लेकिन अब तक इस मेथड को क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आई होप सो ये आपको क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट रहता है तो फ्रेंड्स वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या रहता है, देखो हम बार बार रिपीट करते हैं, बच्चा तब जाके सीखता है, जब दूसरी लैंग्वेज होगी तो उसमें भी और भी टाइम लगता है, तो इसलिए इसको टाइम कंज्यूमिंग मेथड भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स इसी के साथ have a good day and best of luck. बने रहिए मेरे साथ, कंप्लीट हम टीजीटी और पीजीटी सिलेबस को करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स।